ये वैश्विक शांती के लिए उनके योगदान को अमर बनाएगा साथियों संकट के समय में हमारी सेना और स्वरक्षाबल देवदूत बनकर न केवल भारतियों को बल्कि विदेशी नागरिकों को भी निकाल कर लाते हैं मुझे याद है जब सुडाम से भारत बाचियों को निकालना था तो कितने सारे खत्रे थे लेकिन भारत के जावालों ने अपना मिशन कोई नुक्षान हुए बिना काम्याभी के साथ पूरा किया तुर्किये के लोग याद भी आद करते हैं कि ये जब वहां भयंकर भुकम पाया तो किस तरह हमारे सुरक्षाबलों ने अपने जीवन की परवाण ना करते हुए वहां दूसरों का जीवन बचाया दुनिया में कहीं पर भी भारतिया अगर संकट में है तो भारतिये सेनाएं हमारे सुरक्षाबल उन्हें बचाने के लिए हमेशा तत्वर रहते हैं भारत की सेनाएं और सुरक्षाबल संग्राम से लेकर सेवा तक हर स्वरूप में सबसे आगे रहते हैं और इसलिए हमें गर्व हैं हमारी सेनाओं पर हमें गर्व हैं हमारे सुरक्षाबलों पर हमें गर्व हैं हमारे जमानों पर हमें गर्व हैं आप सभी पर मेरे परिवार जनों आज दुनिया में जिस तरह के हालात है उसमें भारत से अपेक्षाएं लगांदार बढ़ रही है ऐसे एहम समय में ये बहुत जरूरी है कि भारती सिमाए सुरक्षित रहें देश में शान्ती का बातावन बना रहें और इसमें आपकी बहुत बड़ी भूमी का है भारत तब तक सुरक्षित है जब तक इसकी सीमाओं पर हिमाले की तरह अटल और अडीग ये मेरे जावाँच साथी खड़े आपकी सेवा के कानण ही भारत भूमी सुरक्षित है और सम्रुद्द के आए मार्ग पर प्रसस्त भी है पिछली दिवाली से इस दिवाली का जो कालखंड रहा है जो एक साल गया है वो विशेश तोर पर भारत के लिए अभूत पुर्वा उपलब्वियों से भरा हुआ है अम्रित कान का एक वर्ष भारती सुरक्षा और सम्रुद्दी का प्रतीक वर्ष बना है बीटे एक वर्ष में भारत ने चंद्रमा पर वहां अपना यान उटारा जहां कोई देश पहुँच नहीं पाया था इसके कुछ दिन बाद ही भारत ने आदित्य आल वन की भी सफल लॉंचिंग की हमने गगनियान से जुड़ा एक अत्यंत महतोन परिक्षन भी सफलता से पूरा किया इसी एक साल में भारत का पहला स्वदेशी एरकाप करियर आइनेस विक्राण नवसे ना में शामील हुआ इसी एक साल में भारत ने तुमकुरों में एशिया की सबसे बड़ी हेलिकोप्रसेक्टरी की शुड़ात थी इसी एक साल में बॉर्डर इलाकों के विकांस के लिए वाइबरेंट बिलेच प्रोग्रेम का शुबारब हुआ आपने देखा कि खेल की दुनिया में भी भारत ने अपना पर्चम लहराया है सेना और सुरच्छा वलके कितने ही जमानों ने भी मेडल जीत कर लोगों का दिल जीत लिया है बीते एक साल में एश्यन और प्यारा गेंजम्स में हमारे खेलाडियों ने मेडल की सेंचिरी बढ़ाई अंडर 19 क्रिकेट वोल कप में हमारी महिला के लाडियों ने 20 कप जीता है 40 वर्षों बार भारत ने IOC की बैटर का सपल आयोजन किया है साथ्यों पिछली दिवाली से इस दिवाली तक का कालगन भारतीय लोगसंत्र और भारत की वैस्विक उपलद्यों का भी वर्ष रहा है इस एक साल में भारत ने सौंसरती नई इमारत में प्रवेश किया संसर्थी नई इमारत में पहले सत्र में ही नारी शक्ती बंदन अधिनियम पारित हुआ इसी एक साल में दिल्ली में जी ट्विंटी का सफलता मायोजल हुआ हमने दियु डिल्ली डेकलेरेशन और ग्लोबल बायोफिलर एलाइंस जैसे महत्वपुन समझोते किये इसी कालखन में भारत रियल टाइम पेमेंट के मामले में दुनिया का सबसे सक्षी शाली देश बना इसी कालखन में भारत का एक्पोर्ट चारसो बिलियन डॉलर को पार कर गया इसी समय में ग्लोबल डीडी डीपी में भारत ते पांच मास्तान हासिर किया इसी समय में हम 5G यूजर बेस के मामले में यूरोप से भी आगे निकल गई साथ क्यों बीता एक साल राष्ट निर्मार का महत्वपुन राष्ट बना है महत्वपुन वर्ष बना है इस साल देश के इंफ्रा सेक्टर डेवलप्मेंट में हमने कई उप्लब्द्य हाशिल किया है आज भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रोड नेट्वर्क वाला देश बन गया है इसी काल्म गण में हमने दुनिया की सबसे लंबी रिवर को सेवा की शुरुबात की बेश को अपनी पहली रैपिड रेल सेवा नमो अब भारत का उपहार मिला भारत के 34 नए रूट पर बंदे भारत ट्रेंड रप्तार भरने लगी है हमने इंडिया, मिडल इस, यूरोप, एकोनोमिक कोरिडोर का स्रिगनेश किया दिल्ली में दो वर्ड क्लास कन्विंशन सेंटर यशो भुमी और भारत मंदपम का उद्गाटन हुआ Q.S. वर्ड रैंकिंग में भारत एचिया के सब चैदिक विश्वे विश्वे वाला देश बन गया है इसी दोरां कच्के धोर्डो, सीमा वर्ती गाउं, रेकिस्तान का गाउं, छोटा सा गाउं, धोर्डो उद्गाउं को सहिंतर राष्ट से बेश टूरिजम विलेज का एवर्ड मिला है हमारे शांति निकेतन और होई साला मंदीर युनेस्को की बर्ल हेरिटेज लीस में शामिल हुए साक्यों, जब तक आप सीमाओं पर सजग खड़े हैं, देश बहतर बविश्च के लिए जी जान से जुटा हुआ है आज अगर भारत अभी पूरी ताकत से विकास ती अनंत उचाईयों को चू रहा है तो उसका स्रे आपके सामर्फ को, आपके संकल्पों को और आपके बलिदानों को भी जाता है मेरे परिवार जनों, भारत ने सदियों के संगर्षों को जेला है सुन्ने से संभावनाओं का सुजन किया है 21 सदि कहा भारत, अब आत्म निर्भर भारत के रास्ते पर कदम बढ़ा चुका है अब संकल्प भी हमारे होंगे अब संकल्प भी हमारे होंगे संसाधन भी हमारे होंगे अब होसले भी हमारे होंगे हतियार भी हमारे होंगे दम भी हमारा होगा और कदम भी हमारे होंगे हर स्वास में विश्वास भी अपार होगा खिलाडी हमारा, खेल भी हमारा जय विजय और अजय है प्रन हमारा उंचे परवत हो या रेगिस्तान समंदर अपार या मैदान विशाल गगन में लहराता ये तिरंगा सदा हमारा अमरत काल की इस बेला में वक्त भी हमारा होगा सपने सिर्फ सपने नहीं होंगे सिब्धी की एक गासा लिखेंगे परवत से भी उपर संकल्प होगा पराक्रम ही विकल्प होगा गती और गरिमा का जग में सम्मान होगा प्रकंड सभलताओं के साथ भारत का हर तरफ जैगान रहेगा क्योंकि अपने बल विक्रम से जो संग्राम समर लड़ते हैं सामर्त हाथ में रखने वाले भाग्य स्वयम घड़ते हैं भारती सेनाओं और सुरक्षाबलों का सामर्त लगातार बढ़ रहा है डिफेंस सेक्टर में भारत तेजी से एक बड़े ग्लोबल प्लेयर के रुप्मे उभर रहा है एक समय था जब हम अपनी छोटी छोटी जरुतों के लिए दूसरों पर निर्वर होते थे लेकिन आज हम अपने साथ साथ अपने मित्र देशों की रक्षा जरुरतों को भी पूरा करने की तरब बढ़ रहे हैं जब मैं 2016 में इसी क्षेतर में दिवाली मनाने आया था तब से लेकर आज तक भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट आठ गुना से ज़्यादा बढ़ चुका है एक लाख करोर रुपिय से ज़्यादा का डिफेंस प्रोड़क्शन आज देश में हो रहा है और ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है साथ क्यों हम जल्द ही ऐसे मुकाम पर खड़े होंगे जहां हमें जरुत के समाएश दूसरे देशों की और नहीं देखना होगा इससे हमारी सेनाओं का हमारे सुरक्षाबलों का मनोबल बढ़ा है हमारी सेनाओं की सुरक्षाबलों की ताकत बड़ी है हाइटेक टेकनोलोजी का इंटरिगेशन हो या CDS जैसी जरुरी व्यवस्ता भारत की सेना अब लगातार धीरे धीरे आधुनिकता की तरफ आगे बढ़ रही है हाँ टेकनोलोजी के इस बढ़ते प्रसार के बीश मैं आपको ये भी कहूंगा कि हमें टेकनोलोजी के इस्तिमाल में मानिविय सुझबुझ को हमेशा सर्वो पर ही रखना है हमें ये सुनिश्चित करना होगा कि टेकनोलोजी कभी मानिविय संव्यदनाओ पर हावी ना हो साथियों आज स्वदेशी संसाधन और टॉप लास बॉर्डर इंफ्रासेक्टर भी हमारी ताकत बन रहे हैं और मुझे खुची है कि इसमें नारी शक्ति भी बड़ी भूमी का निभा रही है बीके वर्षों में इंजियन आर्मी में पांसो से ज़ादा महिला आफिसर्स को पर्मनेंट कमिशन दिया गया है आज महिला पाइलर्ट रफैल जैसे फाइटर प्लेन उड़ा रही है बार्शिप पर भी पहली बाम विम्मेन आफिसर्स की तैनाती हो रही है ससक्त समर्थ और संसाधन संपन्द भारतिय सेनाए दुनिया में आधुनिक्ता के नए प्रतिमान स्थाथित करेगी साथियो सरकार आपकी जरुवतों का भी आपके परिवार का भी पूरा ध्यान रख रही है हमारे सैनिकों के लिए अब ऐसी ड्रिसिस बनी है जो अमानिवी ये तापमान को भी सहन कर सकती है आज देश में ऐसे ड्रॉन्स बन रहे हैं जो जवानों की शक्ती भी बनेंगे और उनका जीवन भी बचाएंगे बन रैंक बन पैंशन और ओरोपी कित से तादवी अब तक नब्वे हजार करोड के दी जा चुके साथियों देश जानता है कि आपका हर कदम इतिहास की दिशान निरधारिक करता है आप देशे बीरों के लिए ही कहा गया है सुर्मा नहीं बिचलित होते सुर्मा नहीं बिचलित होते शन एक नहीं दीरज खोते शन एक नहीं दीरज खोते विग्नों को गले लगाते हैं कांटों में राह बनाते हैं मुझे भी स्वास है आप इसी तरह माभारती ये सेवा करते रहेंगे आपके सहयोग से राष्ट विकास की नीच नई उचाईयों को छूता रहेगा हम मिलकर बेज के हर संकल्प को पूरा करेंगे इसी कांटा के साथ एक बार फिर आप सभी को दिपावली की बहुत बहुत शुपना की मेरे साथ बोले भारत माता की भारत माता की भारत माता की